हेलो फ्रेंड्स हम बात कर रहे थे इंडियन कॉंट्रेक्ट एक्ट की जिसमें हमने अब तक दो पार्ट कम्प्लीट कर लिये हैं उनमें क्या क्या पढ़ लिया है पढ़ लिया है कि ओफर क्या होता है कंप्लीट होता है का इसके बाद हमने पढ़ा था रिवोकेशन ओफर और एकसेप्टेंस ते यह सब हमने क्या है लास्ट दो वीडियो में complete कर लिया है आज हम बात करेंगे consideration की consideration क्या होता है और जो valid contract के essential part थे competent parties थी उसके अलावा जो free consent कौन सी नहीं होती है consent क्या होती है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे और कोशिश करेंगे इसको यहीं पर आज हम complete करने की तो देखे consideration दिया हुआ है section 2 के D में, subsection D में दिया हुआ है consideration होता क्या है सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे जैसे हमने offer पढ़ाता offer में क्या हुआ था कि एक person दूसरे person को क्या बोलता है कि कुछ करने के लिए कहता है या फिर उसको रोकता है कुछ करने के लिए कुछ करने के लिए कहता है या फिर रोकता है वो कौन होता है वो होता है offer जो चीज क्या है बेच रहाता जैसे हमने बात की थी कि वो घर बेच रहाता तो उसने क्या offer किया था या फिर मेरी शादी के लिए offer किया था तो फूरी था यह फिर रोक रहाता है किस चीज के लिए जैसे मालीजिये उनकी कार का और एक स्कूटर का एक्सिडेंट हो गया था तो फूर क्या कह रहा था कि भाहिया तुम मेरे खिलाब केस मत करना मैं तुमें बाहरी settlement कर रहा था तो वो क्या कर रहा था रोक रहा था ओफरी को किस चीज के लिए case करने के लिए तो वहाँ पर एक जगह वो क्या कर रहा है जो सामने वाला है उसको क्या कर रहा है राजी कर रहा है काम करने के लिए मतलब उसको करने के लिए और दूसरे कंडिशन में क्या है रोक रहा है तो यहाँ पर भी सेम ही बात है कि consideration क्या है कि एक ऐसा Act जो जिसमें क्या है वह कहता है करने के लिए या फिर क्या पे होगा। एक्जाम्पल सेम है कि A. ne B. को घर बेचा। बेचने के लिए उसने क्या किया। ऑफर किया। तो यह कौना सी कंडिशन हो गई वह कहने, मतलब कुछ कह रहा है करने के लिए। और दूसरी कंडिशन क्या हो गई कि उनका accident हो गया था तो वह क्या है court के बाहर ही settlement कर रहा है तो प्रोमिषर रोक रहा है .भावर करने के लिए is fineuisic education one मतलब क्य रूपए क्या हूता है कि मतलब कुछ exchange करना है अगर ए भी को कुछ ते जैसे A ने B को क्या किया घर दिया तो B ने A को क्या किया उसके बदले में कुछ रुपए दिये consideration क्या है कि जैसे माली जी A है और B है तो A ने B को क्या है घर बेचा तो B के पास क्या आ गया? घर आ गया और B ने A को इसके बदले में क्या दे दिया? रूपीज दे दिया 10ลak रुपे तो B ने A को क्या कर दिया? रुपे दे दिया तो कुछ क्या है? A ने B को कुछ दिया और B ने कुछ A को दिया उसकkeeper क्या कर दिया? Something in return मतलब एक दूसरे को बदले में कुछ देना है consideration का मतलब यही है कि एक के बदले में दूसरे AB को कुछ देगा BA को कुछ देगा वो ही क्या है consideration है यह कैसे हो सकता है past present और future हो सकता है present future executed contract ग्रोसर ने क्या किया तो शुगर सैल की थी ठीक है तो वह executed वो तो क्या हो गया present हो गया consideration ग्रोसर ने सुगर सैल की वह यह वाला example ले लिजे कि A ने B को घर बेचा तो B ने को क्या है रुपए दिए तो यह कैसा हो गया यह present हो गया consideration बी के लिए consideration क्या हाउस एक के consideration क्या है money future consideration executory contract अने बी को क्या किया था अने बी को क्या किया था शुगर पेची थी किस पर credit पर बीने को अभी तक कुस दिया नहीं थे future consideration होगा पास्ट पास सेम है एने बी को कुछ दिया या बी ने एक को कुछ दिया एने कहा कि मैं उसको promise करता है बाद में कुछ पे करने के लिए तो यह पास consideration तो consideration पास्ट प्रजेंट और future तीनो टाइपस के हो सकते हैं इसकी हर लाइन पे क्यूशन बनता है कि consideration की जो अपने साथ पॉइंट पे क्यूशन बनता है तो यह आपको ध्यान रखना है इसमें हर पॉइंट पे क्यूशन बढ़ता है तो consideration कैसा हो हो सकता है executed executory या फिर उसको हम कह सकते है प्रजेंट पास्ट और शूचर तीनों तरह का हो सकता है adequate हो सकता है inadequate हो सकता है इसको समझना adequate का मतलब तो यह है कि ए ने बी को घर बेचा कितने में दस लाग रुपए में उस घर की कीमत मार्केट में भी कितनी थी दस लाग रुपए में थी यह तो क्या होगा adequate consideration inadequate में क्या हुआ घर दस लाग ता इसने का मैं तो पांच लाग में बेच दी अभी को तो यह inadequate ineducate consideration ऐसा क्योंकि मर्जी हो सकी घर मेरा तो मेरी मर्जी हो मैं कितने में बेच 132 इन दिच princes और इसे कम वैल्यू में बेच तो in Dec ौन skillsaten और इसन नहीं होना चाहिए अले पॉप्लिक पॉलिसी के अपोस्ट नहीं होना चाहिए जैसे ड्रक्स की सप्लाई है तो उसके बदले में कुछ मिल रहा है लेकिन वो क्या है वो क्या है अनलोफुल है यह फिर हमने पहले भी पढ़ाता थे इल्लीगल कॉंट्रेक्ट जैसे मालो किसी को सुपारी दे दी मारने के लिए तो वो भी क्या है अनलोफुल कॉंट्रेक्ट है अब पॉस्ट पॉब्लिक पॉलिसी इम्मोरल कॉंट्रेक्ट किसी सत्रु देश के साथ जैसे पाकिस्तान के साथ कोई ऐसा व्यापार करना जो नैशनल इंट्रेस्ट में नहीं हो तो वो क्या है इम्मोरल और पर्फोर्म दा ड्यूटी यह क्या है लीगली बाउंड है ड्यूटी पर्फोर्म करने के लिए तो इसको कंसीडरेशन नहीं मानते हैं इसका एक्जामपल ले लिए विटनेस मान लिए आप किसी के आई विटनेस है आपने कुछ ऐसा होता हुआ देखा है ठीक है और उसके लि है कि आप विटनेस बन जाएए मैं आपको पैसे देता हूँ और फिर वह आपको पैसे नहीं देता है तो आप उस पर क्लेम नहीं कर सकते क्योंकि यह आपकी क्या है लीगली बाउंड ड्यूटी है करने के लिए आपको यह ड्यूटी परफॉर्म करनी है यह लीगली आप प उसको समझना पॉइंट को अगर समझ में नहीं आया तो दुबारा से सुन लीजे कि कोई विटनेस है उसने कुछ भी होते हो उसने कुछ रोड एक्सिडेंट होते हुए देखा है तो अब यह उसकी ड्यूटी है हालां कि वह कोई करता नहीं है लेकिन लीगली उसकी ड्यूट होना है या फिर पुलिस के शामने जाना है तो उसको वहाँ पर जाके बताना है कि क्या हुआ था इसके लिए है न जो उसको कोई पैसे नहीं देगा इसके लिए उसको कोई पैसे नहीं देगा तो यह वही कहना चाहरा है कि जो उसका काम था वो उसको करना है उसको हम क्या उ इल्यूजुरी नहीं हो नीची जैसे माली जी किसी ने इल्यूजुरी का क्या मतलब हुआ मतलब जो रियल नहीं हो आभासी हो किसी ने कहा जादुगर ने कि मैं तुम्हारे लिए खजाना ढूंड दूंगा तो क्या है, Real है? Real नहीं है, कैसी है? आवासी है तो Consideration कैसा होना चीए Real में जैसे यहां पर दे कि इसने इसको घर दिया, इसने इसको क्या है, पैसे दिये तो Consideration कैसा हो गया, Real हो गया, यह Illusory नहीं हो सकता और something in return बात कर चुके हैं A ने B को कुछ दिया, B ने A को कुछ दिया तो consideration का मतलब क्या है कि कोई भी चीज का exchange हो रहा है A B को कुछ दे रहा है और B A को उसके बदले में कुछ दे रहा है तो ये होता है consideration अब इसका एक general rule है कि no consideration no contract ये general rule है मतलब अगर consideration नहीं है तो contract भी नहीं बनेगा अगर consideration नहीं है तो contract भी नहीं बनेगा इसके कुछ exceptions है वो आपको याद करने है completely वहाँ से execution बनता है ये क्या general rule है general rule के क्या होते है exceptions होते है exceptions आगे पढ़ लेंगे अब इसमें इसका example देख लें नो चलिए आगे आगे देखते हैं इसका example कि no consideration, no contract का क्या मतलब होता है इसको आगे समझने की कोशिश करते हैं देखिए जनरल रूल क्या है कि अगर consideration नहीं है तो contract भी नहीं बनेगा ठीक है ये जनरल रूल है इसका example देख लीजे कि A ने B को promise किया कि मैं तुम्हें 100 रूपे पे करूंगा कर दिया promise अब B कि A पे claim कर सकता है कि उसको force कर सकता है कि तुम मुझे 100 रूपे पे करो किस basis पे करेगा कुछ consideration ही नहीं है B ने A को कुछ नहीं दिया कुछ return में दिया एक है B ने A को नहीं दिया A के वल promise कर रहा है तो यहाँ पे consideration नहीं है तो यहाँ पे कोई contract नहीं बनेगा ध्यान से सुनना जहां consideration नहीं है जहां return में कुछ नहीं हो रहा जैसे भी पहले पढ़ाता है कि A ने B को घर दिया था तो B ने A को क्या है 10 लाख रुपे दिये थे तो वहां consideration था यहां कोई consideration नहीं है तो यहां पर कोई contract नहीं बनेगा यह general rule है ध्यान रखना इसके कुछ exceptions है वो है section 25 में किसमें section 25 में exception है क्या exceptions है कि जहां पर consideration नहीं है फिर भी enforceable contract है मतलब valid contract बनेगा consideration नहीं है फिर भी valid contract बनेगा जबकि general rule क्या कह रहा है जहां consideration नहीं है वहां कोई contract नहीं बनता है लेकिन section 25 क्या कहता है कि कुछ ऐसी conditions है जहां पर consideration नहीं होने के बावजूद भी contract बनेगा वो condition है पाच condition जो आपको रटनी है question आएगा यहां से क्या है उसमें पहली condition देखिए कि कोई भी agreement है वो कैसा होना चाहिए return में होना चाहिए registered होना चाहिए और natural love and affection से related होना चाहिए तो इस condition में जो contract बनेगा वो valid contract होगा देखिए example यह अमिताब है यह अभिशेक है तो अमिताब क्या है father है अभिशेक क्या है son है तो इसने अमिताब ने क्या किया अभिशेक को कि मैं तुम्हें 10,000 रुपे परमंद दूंगा और यह इसने क्या कर लिया रिटन में लिखे इसको registered कर वा लिया है तो क्या नेचुरल लव और अफेक्शन का केस है बिलकुल यह नेचुरल लव और अफेक्शन का केस है फादर सन का है husband wife का है ठीक है father mother का है यह सब क्या है love and affections के केस है तो यहाँ पर जो contract बनेगा वो valid contract बनेगा हालाएं कि अभिशेक return में अमिताब को कुछ नहीं दे रहा है लेकिन अमिताब के अभिशेक को 10,000 रुपे दे रहा है और यह क्या है यह love and affection का केस है तो वैसे as per general rule यहाँ पर contract नहीं बनना चाहिए लेकिन यहाँ यहाँ पर contract बना है और कौन सा contract valid contract बना है जिसको contract कहते है क्यों क्योंकि natural love and affection का केस है तो पहला ध्यान रखना किस condition में natural love and affection की condition में क्या होगा consideration के without भी क्या होगा contract बनेगा दूसरा compensation for services voluntary rendered आपने अपनी इच्छा से कोई service दी है जैसे example ले लीजे कि राहूल है यह मैं हूँ यह मैं हूँ को अभी नंदन अगरवाल ठीक है तो इन मेरा के पर्स खो गया तो इसको राहूल को मिल गया तो राहूल ने मुझे पर्स दिया तो मैंने कहा कि मैं तुम्हें 100 रुपे दूँगा राहूल ने मुझे पर्स दिया तो मैंने कहा मैं उसको 100 रुपे दूँगा क यहाँ पर कोई consideration आपको होगे हाँ है उसने आपको पर्स दिया है ना नहीं नहीं यह पर्स किसका था यह मेरा था यह इसका थोड़ी था यह पर्स मेरा था जो इसने मुझे लोटाया है तो यहाँ पर कोई consideration नहीं है राहुल ने अपनी चीज मुझे थोड़ी दिये उन्होंन 4-izen में अगरEMAं किया है कि मैं उसको सो रुपए दूंगा तो अगर उसको सो रुपे नहीं देता झो मेरे क्या कर सकता है मुझे है कोट में ले जा रखता है तो यहां पर भी यह contract बनेगा कौन सा बनेगा वैलिड contract तो natural love and affection दूसरा compensation for service voluntary rendered तीसरा promise to pay time-bar debts राहुल ने क्या किया मुझसे यह 10,000 रुपे उधार लिए ते लेकिन एक साल में देने ते नहीं दिये agreement एक साल का नहीं दिये एक साल के बाद राहुल ने promise कि return में कि ओ मुझे 10,000 रुपे पे करेंगा या जितना भी whatever amount जो भी हो 10,000 हो सकता है 5,000 हो सकता है 2,000 हो सकता है उन्हों मुझे क्या कर लिया दुबारा एक return return में लिखके दे दिया मुझे promise कर दिया कि मैं आपको 10,000 रुपे दूंगा तो यह condition क्या हो गई यहाँ पे यह lapse हो चुका था मैं इसमें क्या है मैं राहुल पे क्या है कोट में नहीं ले जा सकता था क्योंकि time barred हो चुका था लेकिन अब क्या हुआ अब इन्होंने मुझे वापस से क्या है return में पे करने का promise कर दिया तो यह contract भी कौन सा होगा valid contract होगा तो कौन सा natural love and affection voluntary rendered service time barred चो था अगर कोई agency बनाता है तो agency के case में भी क्या होता है consideration नहीं होने के बाद भी contract किया होता है valid contract होता है पांच वा completed gift मैंने क्या किया एक राकेश नाम का गरीब लड़का था तो उसमें क्या कर दिया प्रोपर्टी ट्रांसफर कर दी वह return agreement बना कि उसको registered करवा दिया तो यह मैंने इसको क्या कर दिया gift कर दिया मैं है न जो राकेश से claim नहीं कर सकता हूं एक बार मैंने इसको transfer कर दिया मैंने इसको gift के रूप में दे दिया मैं वापस इससे वापस नहीं मांग सकता हूं तो यहां पर राकेश ने मुझे कुछ नहीं दिया लेकिन मैंने राकेश को क्या है property दी लेकिन यहां प अगर एजनसी हो या कम्प्लीटेट गिप्ट हो इन पांचों कंडिशन में क्या होगा कंसिद्रेशन नहीं होने के बावजूर भी कॉंट्रेक्टट बनेगा और कौन सा कॉंट्रेक्ट बनेगा एनफोस्येबल कॉंट्रेक्ट बनेगा ठीक है तो इसको ध्यान रख लेना अब कुछ सेक्षिन 23 से रिलेटेड देखते हैं अब सेक्षिन 23 देखिए कि जो कंसीड्रेशन कैसा होना चीए पढ़ाता हमने कैसा होना चीए लोफुल होना चीए अनलोफुल नहीं होना चीए इम्मोरल नहीं होना चीए पब्लिक पॉलिसी के अपोश्ड नहीं होना चीए मतलब लोफुल होना चीए और पब्लिक पॉलिसी के साथ चलने वाला होना चीए तो यहां पर सेक्षिन section अभी कौन सा पढ़ा है 25 पढ़ा है जिसमें consideration के बिना भी contract कैसा बनता है valid contract बनता है यह section 23 है जहाँ पर क्या है unlawful consideration है और जब object object का क्या मतलब हो रहा है कि जिस चीज का हमाँ exchange कर रहे है अगर वो या फिर consideration है वो अगर unlawful है तो contract कैसा हो जाएगा वोईड हो जाएगा यह द्यान रख लेना कि अगर consideration unlawful है तो contract कैसा होगा वोईड होगा consideration नहीं है तो कोई contract नहीं होगा होगा तो कौन सी condition में होगा section 25 में जो पाच condition है उनमें कैसा होगा valid contract होगा अब देखे पहला देखे यह forbidden by law law नहीं जिसको मना कर रखा है जैसे कि drugs की supply करना क्या लोने मना कर रखा है कर रखा है वह किसी की सुपारी देना लोने मना कर रखा है कि भाई मैं तुम्हें दस अजार रुपए दूँगा तुम इसको मार दो या तुम उसकी शादी तुड़वा दो यह ऐसे हैं forbidden by law तो यह क्या है अल्लोफुल consideration और contract कैसा हो जाएगा void defeat provision by other law कोई दूसरे लोग के provision को अगर माल ले कि क्या करता हो यह defeat करता हो जैसे कि marriage act है ठीक है वह बोई की age कितनी है 21 गर्ल की कितनी है 18 यहाँ पर यहाँ पर क्या है contract act में क्या है 18 की है contract act में क्या है 18 साल का जो व्यक्ति होता है उसको क्या major कहेंगे और वो contract बना सकता है तो यहाँ यह क्या कर रहा है यहाँ पर यह 18 साल यह क्या है लड़का 18 साल का शादी नहीं कर सकता है क्योंकि 21 की act किस में दी गई है marriage act में दी गई है तो यह क्या है कि यहाँ पर 18 साल के अगर शादी कर लेगा तो यह क्या कर देगा कि कि किसी अदरलो मेरिस act के क्या है प्रोविजन को डिफिट कर दी गया तो इस कंडिशन में भी क्या हो जाएगा जो भी कॉंट्रेक्ट बनेगा वॉइड हो जाएगा आया समझ में सिंपल दा समझना है कि बोई 21 only 12 साल की उम्र है शादी करने की मैयरि एकट में लेकिन इसमें कॉंट्रेक्टट में कितने कह रहा हैं कि 18 साल का फोगी भी कॉंट्रेक्ट सकता है तो यह अगर इसने बना लिए तो वह कॉंट्रेक्ट हो जाएगा क्योंकि मैजीक्त एपलीकेबल होगा उस condition में Mexi हो रही है तो video purpose वहे आजकल कहीं Rough या। तços परसेंट नथे रही है और जो आपने शैज्य थी बेंक वांच परसेंट इंट्रेस्ट ने फिर भाग जाते हैं या फिर पर्राइब के लूइन एट Eğer लोड़ दे दो कि छिग फॉर्ट महिने प्रोड वह कितने कर देंगे पांच लाग करदेंगे लग ऐसा ख्षक्ष टैप है जोड़ बनाई इससे कोई बत प्रोपारिटी कि मालीजे किसी का कोई बुक्स है है यह फिर कोई भी ब्रांड है है कि रहा है तो इनका किया होता है को पिर्इट कि तो उसका कई कोपी करके कोई चीज जैसा डुप्लिकेट चीज criticize पैस्ट बीचना समय रहे हैं जैसे मालेजे कोई बूक्स है कि कि कोपी राइट है तो उसकी वैसी की वैसी खोपी बना के बेचना यह को ब्राइन लेजे तो उसका duplicate उद्शना तो ने ऋक Adri solis सग मोज़ा और पांचव इम्मोरल और यह पॉर पॉपलिक पॉलिसी हो इस सेम बात किसी शत्रुदेश के साथ में कुछ ऐसा काम करना या पार करना या फिर वह यह ड्रक्स की सप्लाई यह सब क्या है इम्मोरल चीज़े हैं फिर पांच ऐसी कंडिशन है जहां पर क्या होगा ऐसे फिर अप्जेक्ट जीसे ड्रक्स की सप्लाई तो इन पांचों कंडिशन में कॉंट्रेक्ट क्या हो जाएगा जैब और जहां सेक्षन 25 में क्या पड़ा था कि ऐसा होगा वैलिट कॉंट्रेक्ट होगा तो एक एक उसेडरेशन की पाड़ी हमने consideration का section 2D section 25 और section 23 अब आएंगे हम valid contract के जो अपने पढ़ा था last में हमने क्या पढ़ा था कि valid contract section 10 उसमें कुछ essentials होते है तो इसमें पहला essentials क्या था competent to contract ये कौना section 11 था कि parties कैसी होनी चीए जो 2 person जो contract बना रहे हैं वो कैसे होने चीए वो major major होने चीए majority majority मतलब 18 साल के होने चीए sound mind होने चीए और किसी भी लोग ने उसको disqualify नहीं किया contract बनाने के लिए आप contract में entered नहीं हो तो ये क्या हुआ competent to contract contract ने competent के लिए क्या हो गया major होना चीए sound mind होना चीए और disqualified नहीं किया जाना चीए किसी लोग के द्वार sound mind section 12 sound mind का क्या मतलब है consent का क्या मतलब है free consent का क्या मतलब है ये आगे वाले slide में देखते है section 11 देखिए competent to contract contract के लिए क्या है योग्य है तो पहले तो क्या होने चीए मतलब उनकी उम्र 18 से ज्यादा होने चीए दूसरा sound mind होना चीए और तीसरा किसी लोग की द्वारा वो disqualified तो नहीं की गई कि वो contract बना ही नहीं सकती है कि ये तीन चीजे ये तीन तरह कि जो परसान होंगे वो क्या है कोंट्रेक्ट बनाने की योग्य होंगे section 12 देखिए sound mind कोई भी परसन है वो यूजरी तो sound mind का मतलब डेली लाइब में क्या है sound mind का लेकिन कभी-कभी वो unsound हो जाता है तो इस condition में क्या होगा जब वो sound mind का है तब तो वह एक्रिमेंट बना पाएगा और जब अंसाउंट का है तब नहीं बना पाएगा इसका एक्जाम्पल में या फिर वूमेन भी हो सकती है वो तो यह क्या है कि जिस दिन पिया हुआ है उस दिन के अंसाउंड वाइंड जो क्या हो के लिए तो इस condition में contract agreement नहीं बना पाएगा जबकि असाइलम पैस्टेंट यह जनरली अंसाउंड वाइंड का होता है लेकिन यह कभी कभी साउंड माइंड का होता है तो इस condition में यह contract agreement बना पाएगा तो यहां पर आपको सिर्फ एक की बाद ध्यान रखनी है चाहे वह और यूज्वली हो रखनी क्या साउंड माइंड मतलब contract बना सकता है कि सेक्शन तेरा देखे consent consent का क्या मतलब है कि एक यह उससे ज्यादा पर सब्सक्राइगरी हो कि सीज़ के लिए एक ही चीज़ के लिए same thing in same sense यह बात ध्यान रखना कि अगर जो दोनों पार्टीज वह सेम सेंस में सेंटिंग के वारे में एगरी हो जाए तो उसे consent कहते हैं यह आगे अपने मिश्टेग में काम आएगा मिश्टेग में पता चलेगा कि अगर दो पार्टीज उनका सब्जेक्ट मेंटर अलग है या फिर वो सेंस में सेंटिंग पर अगरी नहीं हो रही है तो उस कंडिशन में कॉंट्रेक्ट क्या हो जाता है वोल्ड हो जाता है तो यह आगे हम पढ़ लेंगे यह बात ध्यान रगना कि सेंटिंग सेंस एगरी हो गए तो वो कंसेंट है अधरवाइस वो कंसेंट नहीं है आगे चलेंगे सेक्शन 14 में जिसका नाम है फ्रीकंस सेक्षिन 14 देखे ूपिष्य कंशेंट फ्री कंशेंट क्या होती है देखे कंसेंट इस नौट फ्री वेहन कोस्ट बाई अगर इन चीजों में । अगर इन कारणों से consent मिली है तो वो consent free consent नहीं कोब बैंगे हों इन चारों क कारणों से अगर वोई consent मिली है तो वो free consent में नहीं है और जो contract बनेगा वो कैसा बनेगा avoidable बनेगा जबकि mistake में जर्नल बात करें तो contract void होता है बाकी mistake के बारे में detail से आगे हों पढ़ लेंगे वहां कहीं valid भी होता है कहीं void भी होता है अगर केवल mistake का question आएगा और general पूछा जाएगा तो answer क्या आएगा अब कोर्जन को क्या क्या मतलब वह दराना दंकाना इसका क्या इसमें यह भी आ सकता है कि what is the poison और चार option देदेदेदेदेदेदेदेफिनेशन भी थोड़ी इसके दंसे देख लेंगे कि committing और threat to commit any act forbidden by IPC Indian Panel Code ने जो कहा है कि कोई भी ऐसी चीज जो करना या फिर उसकी धंकी देना जो इंडियन पैनल कोड ने मना किया अगर ऐसा कोई काम करता है तो वह लेना किसी प्रॉपर्टी को या तो अपने उसमें लेना उस पर कबजा कर लेना या फिर धंकी देना यह सब क्या है और यह क्यों किया जाता है तो दप्रॉजिडिशाइं ऑफ एनी परसन ताकि जिस परसन के प्रॉपर्टी यह उसको हाम पहुचा सके या उसको हम क्या है उसको हम डरा दंका के कॉंट्रेक्ट अपने एग्रिमेंट के अंदर उसको ला सके है अब इसका एक्जामपल देख उसके आपके सब्सक्राइब करने की जो आई-पीसी में मना की गयी तो इसमें क्या किया और जन का यूज किया है तो कॉंट्रेक्ट कैसा होगा वाटेबल कॉंट्रेक्ट होगा की और आगे बढ़ते हैं कि सेक्शन सोला देखिए अनुड्यू इंफ्लेंस किसी पहना जवर्दस्ती फ्रभाव डालके उससे कुछ ले लेना तो इसमें एक पार्टी इस पोजिशन में होती है कि वो डूमिनेट कर सकती है दूसरे की इच्छा को ठीक है माल लिजे ए और बी है एक क्या है मास्टर है और बी के सर्वेंट है इसके उपर उपर लेन की कोशिश करेगा तो आसा कम माना जाएगा कि एंद्ट्रेंस हुआ है वह केंगे प्रिजंशं और व अंक्रत किया जा सकता है तो पहली condition तो जब पहली party ऑगर एकर रियल और अपरेंट अथोटी जैसे master sir सर्वेंट और डॉक्तो पैशेंटों पैशेंटा तो इसमें क्या मास्टर के ऑफ्ठो ऑंसेंटा जञां अस ने अंदीशन में आइसा हो सकता है ऐसा एक Dash biology क्रेडिटर कีसाथ कर सकता है फादर सब्सक्राइब क्रेंध एक चारों कंडिशन ऐसी होगी जब क्या है कि यह चारों क्या कर सकते हैं अपनी सेटेंड पार्टी पे अंडिव अन्फेर एडवेंटेज दे सकते हैं इनको डॉमिनेट करके तीसरा पुंट वन पार्टी में से अएक पार्टी में दूसरी पार्टी पेस्ता है तो दूसरा परशना प्सेंट हो चुक है असके सोचने-समझने की शम्ता कम हो चुकी है इस सब्सक्राइब बार इसको एंफेर भी करते हैं माली जी परसंग मैं उसने किसी से से एक लाइब रुपे का लोल ले पचास प्रसेंट इंटरेस्टेट बेट तो कोट क्या करेगा कोट करेगा कि यह क्या है अन्फेर काम हो गया यह जब वह अंसाउंड गदर तो ऐसा कोंट्रेक्ट बन गया तो कोट क्या जा सकता है तो चार कंडिशन है जब माना जाएगा कि एक पार्टी यह दूसरे पार्टी पर अंड्यू इंफ्लेंच डाल रही है या डाल सकती है इस कंडिशन में बर्डन ओप्रूफ किस पर जाए सब्सक्राइब गया कि मैंने सर्वेंट पर कोई अंड्यू इंफ्लेंज नहीं डाला डॉक्टर कहें पैसे इसमें क्या है जो बड़न ओप्रूफ है नोज़े कोस्टर में है क्रेडिटर हजबन फादर सन इधर मास्टर इन पर बड़न ओप्रूफ आएगा थड़ में डॉ परसन को क्या कर दिया अंड्यू इंफ्लेंस लगा के या फिर बाद में उसकी जो अंसाउंड मेंस का यूज करके उसको हैर पैजेस पे लोन दिया है तो यह आपको समझ में आएगा कि अंड्यू इंफ्लेंस क्या है कि एक पार्टी के दूसके पार्टी की इच्छा बदल स एक पाटी में दूसके पाटी में दूसके पाटी से क्या है यह चार कंडीशन ऐसी हो सकती है इस सब्सक्राइब कुस्क्राइब को किसको प्रूफ करना पढ़ेगा कि यह है। कि उसने अंड्यूइंफ्लैंस उसका डंड्यूइंफ्लैंस नहीं किया है। ठीक है आगे बढ़ता है section 17 जिसका नाम है fraud section 17 और 18 को थोड़ा comparison करके पढ़ लेते हैं अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा section 17 फ्रोड section 18 mispresentation अंतर क्या है इसमें तो क्या fraud मतलब तो क्या जानभूज के कुछ गलत बोल देना कुछ जूट कर देना ना किसी के साथ धोका धड़ी कर देना लेकिन mispresentation में क्या है अनिंटेंसली होता है मतलब जानभूज की उसने ऐसा नहीं कि इसमें एक्टिव कंसिल्मेंट मतलब जानभूज के चीज़े चुपाएगा फ्रोड करने के लिए इसमें ऐसा नहीं होता है इसमें किया करेंगा वो फालस स्थेट्मेंट देगा युसको यह सब सब्सक्राइब वह सकता है यह वी वह गलत होता है लेकिन उसका क्या इंजन खराब है उसका पता नहीं चेक इंजन खराब है तो इसको क्या लग रहा ता है यह का रहा है यह सब कुछ तीक नहीं थे लेकिन यी एक को पता नहीं था थीजमेंट हो गया जानभूज किसमें जूट नहीं बोला प्रोड में कर सकते कौंट्रेक्ट को कैंसल कर सकते यह बीच आता तो यह बाइक को क्या टूट को तोड़े से फर्स लगाता यह किसी मेकनिक को दिखाता तो यहाँ पे डिसकवर कर सकता था टूथ को लेकिन इसने यह कोशिश नहीं कि इसलिए कि डेमेंज नहीं कर पाएगा जब कि इसमें कैसे में तो चाके भी हो का उसने किया इफ रोड है तो वो कुछ डिसकवर्म नहीं कर पाएगा, इसमें कहले है, कौन करेगा contract को claim damage, एग्रिवड party, जो परिशान party है, वो ही क्या कर सकती है, वो ही contract को गोई double कर सकती है, वो ही क्या damage claim कर सकती है, वो ही उसको contract को cancel कर सकती है, तो यह है fraud और mispresentation की बार में, fraud की एक छोटी सी बात तो और अगरी है, वो पढ़ लेते हैं, यह आपके समझ में आया होगा, इसमें देखिए, fraud से related 3 example देखिए, एक point भी देखिए, कि mere silence is not fraud, unless it is duty to speak or silence is equivalent to speech, यह दोनों कोईट समझने कोशिस करेंगे, कि जो अगर आप silent है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप fraud कर रहे हैं, जब इसमें कुछ changes होने वाले हैं, तो ए चाहे तो बी को बता सकता है, लेकिन अगर उसको ऐसा लग रहा है कि मैं बी को बताऊंगा, तो वो हो सकता है, मेरे समान नहीं उठाए, तो उसने बी को नहीं बताया, तो क्या फ्रोड है कि बिलकुल नहीं, यह कोई भी फ्रोड नहीं ह है, उसके ऐसे उसको कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर यह फ्रोड नहीं है, सैकंड कंडिशन, एने कुछ पिक्स बी को सहल किये जो फीवर, जिनके कुछ फीवर था, यह जानता था, लेकिन उसने बी को नहीं बताय किया, बिलकुल फ्रोड नही है, यह बी क्या सेम टू सेम लग रही है, कैवेट एंप्टर की, कि बी ने खरीदा तो उसको ध्यान से खरीबना चाहिए, तो तीसरा, ए और बी है, बी ने कहा किया, यह से होर्स पर चेज़ किया है, ठीक है, और उसने कहा कि, इफ ए डॉन्ट डेमी, अगर वो कहता है, बी खरीद रहा हूँ, वो sound mind का, तो यह क्या है, यह silence का है, इक्विलेंट टक को अगर यहां पर स्वी स्वीन सीनilities तो क्या पीछ है थो सदो नहीं हुआ है तो इन सीठीनों कंडिशन में क्या माना जाएगा और कोई भी फ्रॉड नहीं हुआ है यहां पर केवेट्ट एमटर की ठीज़ी देखी जाएगी करना सेक्शन कौन-कौन सा हो गए सेक्शन ग्यारा बारा ग्यारा कंपिटेंट वार्जी 12 साउन माईं तेरा कंसेंट 14 फ्री कंसेंट 15 वार्जन 16 अंड्यू इंफ्लेंट 17 फ्रोड 18 मिस्प्रजेंटेशन अब तीन सेक्षन बचें 20 21 22 वो किस से रिलेटेड है वो मिस्टेक से रिलेटेड है उसके आगे अपना बचा है कुछ चोटी मोटी बाते बच्ची हैं कुछ रेश्ट्रेंट तो कुछ एग्रिमेंट से जो वोइड होते हैं उनके बारे हम बात करेंगे वहां से भी एक अड़क्यूशन पूछ लिया जाता है तो अब यह एक्ट लगबग लगबग खतम होने पर ही है चलिए आगे बढ़ते हैं और फटापर इसको कंप्लीट कर लेते हैं अब देखिए सेक्शन 19 में क्या कहा गया है कि वोईड़िटी ऑफ एग्रिमेंट विदाउट फ्री कंसेंट मतला कोर्जन फ्रोड और मिस्पर प्रजेंटेशन क्या है इनके कारण जो भी कंसेंट होती हो फ्री कंसेंट नहीं होती तो इन तीनों के कारण अगर कोई एग्र कि अगरेंट प्राद करने तो स्थिखेंट फ़रा सब्लेट फाया है तो सेक्शन 19 के कारण अब करते हिन अंगरेंट का सेक्षव 10uchenweeg है वही है गलत थेमी हो गई इन्नोसेंट या अर्मियस बिलीफ मतलब कुछ ऐसी मतलब ऑपीनियल आ गया दोनों का कि समझ ने बात दोनों के समझ में नहीं ऐसा कुछ हो गया दो टाइप की होती है यूनिलेटर लिए डेफिनेशन देख लीजेगा पूर सकते हैं कभी मिस्ट अब देखे बाइलेटरल कंडिशन है तो बोथ पार्टी के अंदर मिस्टेक है तो यह क्या करती है कि डिफ्रेंट सब्जेक्ट मैटर के बारे में सोचती है तो मैंने क्या कहा था कंसेंट के टाइम पे बताया था कि दोनों पार्टी आज क्या होना चाहिए यहां पर क्या होता है जया में ऐरे दोनों पार्टी हो गए सब्जेक्ट मेटर अलग-alग अपप बने गया कुन सा कॉंचर्ट क्या रोर्ण क्या होगा अब हम मिस्टेक में कहें हैं जाएंगए तो उसमें कि ऐभा नो कि ऌयों तो फिर ऐस्ट करना अगर जनरल कुछए ऑगा से मिस्टेक से बनाऊ उन्टर्क कैसा होगा तो और उसका वही होगा आप मिस्टेक पढ़ लिया है, मिस्टेक क्या होती है? दो टैप क्यों होती है? अब सबसे important बात इसमें होगी कि मिस्टेक का क्या है? तोमिस्टेक of fact होता है जिसको matter of fact कहते है? कहता है यहाँ पर यूनिलेटरल में contract valid रहेगा लेटरल में कॉंट्रेट वोई रहेगा देखो कैसे हैं एक पार्टी अंडर मिस्टेक है मैं गया मैंने दुकान से क्या है सरसोगा तेल उठाय लिया ग्रोव उसको दिया शौक की पर को लिया पैसे देखे आगए जब कि मुझे क्या लाना का मुनफली का तेल या फिर उल्ट मैं उससे दो पूछा निकाई उसको दिया उसने तोला पैसे लिया उससे मुझे दाल दे दी इस कंडिशन में क्या होता है जो कंट्रेक्ट को वैले KONTRAKT होता है जब कि मिस्टेक में क्या है कार है तो इहां पर लगा इस तनी सेंव सेंस वह तो यह नहीं तो रफ्रेंट सब्जेक्ट मेंटर हो गए अपर कोंट्रेक्ट में नहीं बनेगा तो क्या हो जाएगा रहेगा क्योंकि वो अपने की प्ट्राइब आप एंडिया में रह रहे हैं इंडिया लो बारी में आपको पता नहीं है तो और ऐसा करते हैं तो भी कॉन्वर्ट के थो है और फॉर एंडिया रहें थे लयकतल को पता नहीं लगा पाई तो इसकog यृट्LE मांग सकते हैं तो यह बात ध्यांद रहूतर यूंई-ो में सानाँ से चीजिट में और नमला किंश है तो संस प्रियन को norm नीटलनchs सतों कि वैलिट यूनी बाइलेटरल मिस्टेक और फेक्ट में गोंट्रेक कैसा होगा वोइड होगा चली है अब अपनी लास्ट स्लाइड की और अपन बढ़ते हैं जिस में क्या-क्या है रेश्ट्रेंगे रेश्ट्रेंग प्रोशिंटि अग्रीमेंट वेजरिंग एग्रिमेंट ये पांस तरह की जो चीजियां वो सब वर्ड होती हैं इसके कुछ एक्सेप्शन से उसकी बाते हम करेंगे फिर यह चैप्टर क्या है कम्प्लीट हो जाएगा आगे वाले पार्ट में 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 सीक्ट की बात करेंगे आज और हम लाश्टर की वा स्वाइड की बात कर रहे हैं इसमें क्या कुछ एग्रिमेंट्स दिये हुए जिसने意味मिंट है ज़ो की सेक्षिंटवं पैरी मेरी tweaks में डिया हुआ है रेश्टरिंग मेरिशंट है क्या ऐसा एग्रिमेंट बना लेना कि आप किसी फिक्स पर शशम से आप जैसे जैसे कहा देगी एह है न वो जो भी है उससे मैरी नहीं कर सकता है ऐसा कोई एग्रिमेंट बना लेना तो ऐसा एग्रिमेंट क्या होगा वोड एग्रिमेंट होगा यह अपोस्ट टू पब्लिक पॉलिसी है हम ने जो वैलिट कॉंट्रेक्ट के एसेंशल ते उसमें पढ़ा था ना पोस्ट टू पब्लिक पॉलिसी वहां पर भी पढ़ा था जो लोग के द्वारा फॉर्बिडन किये हुए हैं मैक्स रेस्ट्रेंट ट्रेड सेक्शन 27 आपको व्यापार करने से नहीं रोका जा सकता है अगर रोका जाता है तो ऐसा एग्र Sa Benedict Salon your business to get the gold family this अंठर है तो है कंडिशन क्या ओगा हूगा वैलें कोंट्रेक्ट होग अगर्वाइस रेश्ट यह वेगल प्रोइदिंगे कि अइस इसकंडिशन क्या है कोट में नहीं जा पाएंगे तो ऐसा होगा हमेश्य बोइड रहे गव ह讲 तो यह पोएंट मैरेच्ष ट्रेड और प्रोसेडिंगे तीलों कॉंट्रैक्त कैसे होंगे वाइड होंगे पर का याहाए यह पर एक्जाम्पल धेकि एस हैं डीड़िछ ने यॱ तेल स प्लाई करने बात開 लो हैं तहएं को स hormone कि बात किये हैं पर कुछ क्लारीफाइद नहीं हो पा रहा है है थो यहां पर कौन से ओइल की बात है एस तरह का क्क्रेक्ट क्या हो जाएगा क्योंकि यहां पर क्लेरीफाइद नहीं लेकिन सब्सक्राइब देखिए तो यहां पर क्या पॉइंट हो जाएगा कि जब यहां पर यहां पर पता नहीं था एक कौन सा कर रहा है यहां पर पता नहीं था यहां पर को डियां पर पांच माइंट वैजरिंग एक्रिमेंट सचन थि इसलइट कॉंट्रेक्ट भी क्या होते हैं कि वन टू ठ्री फॉर फाइब इस पांचों से रिलेटेड कोंड़ेक्ट वॉइड होते हैं जैसे सेक्षन टू का exception है इसेल और गुड़ बिल ऑफ विजनिफ वैसे सेक्षन फाइब के भी एक्सेप्शन जैसे चिट चिट फंड बनाते हैं जिसका नाम उसको उतना पैसा दे दिया जाता है है ऐसे करके एक तरह का फंड होता है चिट फंड है कोमर्शियल और शेयर मार्केट ट्रांजिक्शन से गेम सोग इस्किल्स एंड एथलेट कॉंप्लेट कॉंपेटिशन से इस्किल्स के गेम जैसे आप न्यूस्पीपर में देखते हैं इस बॉक्स वाला गेम आता है जिसको क या कहते हैं पजल क्रोसवर्ड पजल कहते हैं तो अगर इस से रिलेटेड आपको कुछ इनाम मिलता है एथलेट कंपेटिशन से कुछ इनाम मिलता है या फिर इंशुरेंस कॉंट्रेक्ट चार तरह की जो बाते हैं चिट फंड कोमर्शियल ट्रांजिक्शन गेम सोब इसकि ट्रेड में और वेजरिंग में कुछ एक्सेप्शन से जो क्या है वैलिट कॉंट्रेक्ट होंगे अधरवाइस क्या है सब वोईड कॉंट्रेक्ट होगे ध्यान रखना क्यूशन आ सकता है अब आप देखें कि हमने पीसी ट्वंटी से रिलेटेड लगबग कि सबी एक्ट कर लिये हैं बस अपना एक बचा है इंस्ट्यमेंट एक्ट जो भी हम जल्दी से जल्दी करने की कोशिछ करेंगे और इसके नेगोशीएबल कॉंट्रेक्ट के मसई क्यूशन और जो भी अधर्स से उनके इन से जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा कि अप्लोड किये जाए है कि कैसा लगा वीडियो जरूर बताईएगा और कुछ आपके सजेशन्स कमेंड्स और कुछ क्वेरी है आप लिटके बेजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू